Hello and welcome friends, बात करते हैं Windows के साथ use होने वाले कुछ shortcut keys के बारे में जैसे कि अगर आप Windows के साथ R button प्रेस करते हैं तो क्या होता है? Run command open होता है, यहाँ से आप कुछ भी open कर सकते हैं Like अगर आपको Excel open करना है तो यहाँ पर आप directly type कर यह Excel यह जो open वाला box है, यहाँ पर जाकर कि आप type करते हैं यह Excel और Excel type करने के बाद जैसे यह enter करते हैं तो Excel open हो जाता है, ठीक है? इसी तरीके से अगर आपको कुछ और open करना है, PowerPoint open करना है तो आपको PowerPoint का keyword लिखना होता है, तो यहाँ पर आपको लिखना होता है PowerPoint और जैसे यह enter प्रेस करते हैं तो PowerPoint open हो जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है? अब इसके बाद बात कर लेते हैं अगले shortcut की key, तो Windows के साथ R button फिर से हमें press करना है और Windows के साथ R button जैसे ही आप प्रेस करेंगे, लाइक मैं आपे करके दिखाता हूँ तो यहाँ पर यह window फिर open हो जाती है, और इसमें आप कुछ भी type कर सकते हैं, जो भी आपको open करना हो, ठीक है? जैसे कि इस बार मैं open करना चाहता हूँ MS Word, तो हमें क्या करना है? यहाँ पर type करना है, विन वर्ड, आपको MS Word के लिए MS Word नहीं type करना, विन वर्ड टाइप करना है, तो आपका MS Word open हो जाता है, ठीक है? इसी तरीके से, अगर आप इन सारे Windows को, आप देखिए, यह बहुत सारी Windows हमने open कर ली हैं, तो हमें क्या करना है? इनको, देख सकते हैं, यह सारे Windows open हुई है, यह सब open stage में हैं, देख सकते हैं, तो इन सब को हम minimize करना चाहते हैं, हटाना ने बलके minimize करना चाहते हैं, तो minimize करने का तरीका क्या होगा, shortcut क्या use होगी, तो आपको वही Windows के साथ M button प्रेस करना है, ठीक है? तो Windows के साथ प्रेस कीजिए M minimize हो गया, सब कुछ minimize हो गया, अब आपको यहां पर screen पर कुछ भी नहीं दिख रहा, तो जो भी application open थे, like MS Word open था, MS PowerPoint open था, यह जो recording का software है, यह open था, इसके अलावा Turbo CID open थी, तो यह सब कुछ minimize हो गया है, तो यह Windows के साथ जो use होने वाले shortcut की है, वो कुछ shortcut keys के बारे में मैं आपको बता रहा था, यह साथ X press करते हैं, तो आपको open power menu, power menu open हो जाती है, Windows के साथ, अगर आप X press करते हैं, like Windows X, ठीक है, तो यह देख सकते हैं, यह इस तरीके से open हो रही है, Windows X, ओके, तो यह power menu है, यहां से जाकर के आप कोई भी, जो भी task करना है, अगर आपको file explorer में जाना है, तो यहां से जाकर के पूरा अपना system में देख सकते हैं, कहां कौन सी चीजे store की गई है, वहां से आप उनको open कर सकते हैं, आई होप की बात समझ में आ रही होगी, thank you for watching this video.